भारत में शांती समझोते के लिए जिलेंस्की बना रहे हैं दबाओ जिलेंस्की चाते हैं कि भारत में हो शांती समझोता निवेंबर में शिकर समेलन का प्रस्ताओ रखा गया है तो देखे यूक्रेनी प्रेसिडेंट जिलेंस्की चाहते हैं कि भारत में शांती प्रस्ताव रखा जाए रूस और यूक्रेन में चल रहे युद्ध को लेकर अब शांती स्थापित की जाए तो जिलन्सकी को भारत से ही उम्मीद है जिलन्सकी ये चाते कि युद खत्म करने के लिए जल्द बैठक हो भारत रूस से शांती सम्मेलन की पहल करे जिलन्सकी का ये कहना है साथी पेम मोदी के अगवाई में शांती सम्मेलन हो ये भी जिलन्सकी कह रहे है और साथ ही भारत को शांती सम्मिलन की मेजबानी की पेशकश की गई है जिलन्सकी की तरफ से नवंबर में शिकर सम्मिलन का प्रस्ताव दिया गया अमेरिका समेथ पश्मी देशों को भारत से काफी उम्मीद है और देखे इस बीच आई अब एक नज़र डालते है फिछले 50 दिनों में क्या घटना करम हुआ है बिग वॉल का सीधा मरुक करते है और इसके जर्य पूरी जानकारी आपके सामने 9 जुलाई 2024 मोदी का रूस दौरा प्रधान मंतरी मोदी ने रूस का दौरा किया पुतिन से कहा ये युध का दौर नहीं है नौ जुलाई को जब मुलाकात हुई थी व्लाद में पुतिन से 23 अगस 2024 की तारिक 44 दिन के बाद प्रधान मंतरी मोदी का युकरेन दौरा होता है जलंस्की से क्या कहा जब 23 तारिक को मुलाकात हुई भारत की भूमिका बड़ी है जलंस्की की तरफ से ये कहा गया है प्रधान मंतरी को और 27 अगस्त को पिया मोदी की बाइडन से फोन पार इसके बात हुई है 26 अगस्त को युकरेन में शांते स्थिरता के लिए समर्थन की बात को प्रधान मंतरी की तरफ से दोहराया गया 27 अगस्त की तारिक प्रधान मंतरी मोदी की पुतिन से फोन पर इसके बात बात हुई यानि जलंस्की से पहले बात और इसके बात पुतिन से बात 27 अगस्त को जंग खत्म करने को लेकार बात हुई है प्रधानमंत्री की पुतिन से जलन्सकी जो बाइडन में इसके बाद बाचित हुए कि कैसे समझोता करवाया जाए युक्रेनी राशपती ने कहा बाचित से होगा युद्ध का आन्थ यानि कि युक्रेनी राशपती जलन्सकी मानते हैं कि अब युद्ध का दोरनी बलकि बाचित के जरीए समधान निकल सकता है